TMC सांसद Mahua Moitra आज संसदीय Ethics Committee के सामने पेश हुई। मोइत्रा ने Ethics Committee के सामने अपना पक्ष रखा, जिसमें उन्होंने अपने ऊपर लगे आरोपों को खारिज किया। वहीं कमेटी को लेकर महुआ ने बड़ा आरोप लगाया है। उसके बाद विपक्ष ने Ethics Committee के बहिष्कार का ऐलान कर दिया। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट।
संसद की Ethics Committee की मीटिंग में आज हंगामा हो गया। TMC सांसद Mahua Moitra से पूछे जा रहे बेहद निजी सवालों के खिलाफ Ethics Committee के सदस्य ही आमने सामने आ गए, जिसके बाद कमेटी में शामिल विपक्षी दलों के सांसदों ने मीटिंग का बहिष्कार कर दिया। मीडिया ने उनके वॉकआउट का कारण पूछा तो Mahua Moitra ने जवाब दिया कि एक महिला से पर्सनल सवाल पूछे जा रहे हैं, Ethics Committee अनएथिक्स बातें पूछ रही है। वहीं Ethics Committee के सदस्य दानिश अली ने कहा कि कमेटी की मीटिंग में एक महिला का चीरहरण किया जा रहा है। विपक्ष के सांसदों ने कहा कि Mahua Moitra से पूछा गया है कि आप रात में किससे बात करती हैं, किससे कब बात की है, किससे होटल में मिली। हमने इसके खिलाफ आवाज़ उठाई तो बोला गया ये गोपनीय है, मगर एक सदस्य सारी जानकारी लीक कर देते हैं। एक महिला से अनैतिक सवाल पूछे गए। दूसरी ओर TMC सांसद भी पूरी तैयारी के साथ हर सवाल का जवाब देने के लिए Ethics Committee के सामने पेश हुई। महुआ ने हाथ में एक नहीं तीन तीन बैग ले रखे थे। घंटों की पूछताछ में उन्होंने अपनी बातें कही, आरोपों का खंडन किया और जवाब दिया। बैठक में IT, विदेश और गृह मंत्रालय की रिपोर्ट पर चर्चा हुई। अपने जवाब में उन्होंने कहा कि उनकी निजी जिंदगी को मुद्दा बनाया जा रहा है। सांसद मोइत्रा ने कहा कि मैंने कुछ भी गलत नहीं किया, लेकिन लंच ब्रेक के बाद उनसे फिर पूछताछ हुई, जिसमें उनसे पर्सनल सवाल किए गए, जिसके बाद वो Ethics Committee का बहिष्कार करते हुए बाहर निकल गई। वहीं विपक्ष के तमाम सांसदों ने भी संसद के Ethics Committee का बहिष्कार करने का ऐलान कर दिया है। वहीं आज TMC प्रमुख और सीएम Mamata Banerjee ने कहा कि ये सब एक राजनीतिक प्रतिशोध की वजह से हो रहा है। फिलहाल महुआ के तेवरों से साफ है कि वो बीजेपी के आगे झुकने वाली नहीं है। db live ki report.